Hello friends, welcome to gharelu aushdhi. gharelu aushdhi में आपका स्वागत है। Friends, be natural be healthy life में स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें। फ्रेंड्स हेलो, आपके सामने मैं यहाँ पे आग से जल जाने का इलाज लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी तरीके से आग से जल गए हों या फिर हाथ में, मुंह में, पैर में, किसी भी शरीर के किसी पार्ट में जल गए हों तो फ्रेंड्स उसका मैं एक घरेलू उपचार आपके सामने लेकर आया हूँ कि उसका क्या घरेलू उपचार हो सकता है, उसके बारे में आपको इस वीडियो के जरिए मैं बताऊंगा। फ्रेंड्स, आप इसको लास्ट तक देखते रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर और ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो महत्वपूर्ण सामग्री दिख रही होगी, एक है नारियल का तेल और दूसरा है चूना। जी हाँ, तो चूना, इस दोनों को कैसे क्या करना है और किस अनुपात में लेना है और किस तरह से लेना है, उसका आपको बहुत महत्वपूर्ण चीज़ इस वीडियो के जरिए मैं बताने जा रहा हूँ और कैसे उसका सदुपयोग करना। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप इसे एक क्लिक में शेयर कर सकते हैं ताकि लोगों को भी इस चीज़ का इस चीज़ के बारे में जानकारी हो। तो फ्रेंड्स, आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे बड़ी बात आपको बताना चाहता हूँ, इसमें महत्वपूर्ण सामग्री क्या है। फ्रेंड्स, महत्वपूर्ण सामग्री इसमें आप देख सकते हैं चूने का पानी। जी हाँ, जो चूना लेंगे उसको भिगो कर उसका पानी आपको निकालना पड़ेगा, और नारियल, नारियल का तेल जो होता है वाइट कलर का, यस, नारियल का तेल। दो चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप किसी भी प्रकार से फेस पे या हाथ पे या बॉडी किसी पार्ट पे जल गया हो, चाहे किसी भी प्रकार से जला हो फ्रेंड्स, तो यह बहुत ही कारगर सिद्ध होता है। फ्रेंड्स, कब कैसे कैसे लेना है, इस चीज़ को कैसे लगाना है, यह भी एक महत्वपूर्ण बात है। तो आइए आपको बताते हैं। फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात इसकी कुछ सावधानियां मैं मैं आपको बता देना चाहता हूं इस वीडियो के जरिए फ्रेंड्स, कि अगर बच्चों का कोई आ, मतलब स्किन जला हुआ हो तो प्लीज़ बच्चों पे ये चीज़ ना ट्राई करें। बच्चों का स्किन बहुत सेंसिटिव होते हैं, तो प्लीज़ यह चीज़ आप पाँच साल चार साल के बच्चों के ऊपर से ही आप ट्राई कर सकते हैं। उससे नीचे के बच्चों को बिल्कुल भी इसे आप ट्राई ना करें। जी हाँ, कम से कम पाँच साल तक के बच्चों के नीचे जो है बच्चे, उन पे बिल्कुल ना ट्राई करें। उनके ऊपर जो बच्चे हैं उन पे बिल्कुल ट्राई करें, और बूढ़े और जवानों पे भी ट्राई हो सकता है। तो आइए आगे बताते हैं आपको कैसे और कब लगाएं यह दवा। जी हाँ, कैसे और कब लगा सकते हैं आप यह दवा। फ्रेंड्स, बराबर मात्रा में मिलाकर तेल और चूना रख लें। जी हाँ, बराबर मात्रा में दोनों मिलाकर रख लें। दिन में दो बार लगाना है फ्रेंड्स, या सुबह और शाम। सुबह का मतलब जो नौ से दस बजे का टाइम होता है, और दूसरा टाइम आपका सोने से पहले का आप कर सकते हैं। जी हाँ, सोने से दो घंटे पहले का टाइम आप रख सकते हैं। तो ये जो तो दो टाइम है आप उसे मिलाकर रख लें और आप उसे लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे इंग्लिश में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं। फ्रेंड्स, आपको मैं बता देना चाहता हूँ दोनों की क्वांटी क्वांटिटी लगभग सेम ही होती है, इसलिए आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके हाथ में, पैर में किसी भी पार्ट पे अगर आपको जल गया हो तो आप इस चीज़ का इस्तेमाल अवश्य करिए, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching gharelu aushdhi channel.